3, 2, 1 इस जगह आप 25 भाट देखर और इन बक्री के बच्चों को दूद पिला सकते हैं तो दोस्तों आज का सफर का सुरुआत हो चुका है और हम लोग पहले पॉइंट की और आ चुके हैं अपने होटल से लगबग आधे गंडे का सफर तै करके और यह फ्लोटिंग मार्केट है यह पीछे आप जो देख रहे हैं यह फ्लोटिंग मार्केट है और यह यहां का इंट्रेंज गेट है और सुबह नौव बय से सामके छे बय तक यह मार्केट ओपन रहता है और अंदर जाकर देख रहे हैं क्या सेनरी है क्या मार्केट का द्रिश्य है यह सब आपको दिखाऊंगा हम यह सब आपको एक्टिविटी कर रहे हैं तो 800 बाट और जेवल इंट्रेंस फी है 200 बाट और अब अब उन्हों चल रहे हैं अंदर की ओर जैसे ही गेट में आप इंट्री कर रहे हैं तो पहले हॉल में कि आपको जो द्रिश्य दिखाई देगा वह कुछीज पर गारगा द्रिश्य और भाई यह पानी के उपर तैर्चा हुए मार्केट है यह और भाई अब सिखारे फर अब हम सवार होंगे और फिर मार्केट कानन्द लेंगे और इस सिकारे पर एक घंटे के लिए एक घंटे का यह राइड है और देखा जाए मार्केट कैसा है सेम जैसा हम लोग सिरी नगर में डल लेक में घुमते थे सेम वैसा ही कुछ फिलिंग आ रहा है मुझे तैरता हुए मार्केट है और कोफोनेट भीक रहा है कैसा लग रहा गोपाल जी? मेयार! मेयार अचा इस अचा मेर्केट का का रहा है तोपी! तोपी! हुआ कर दोपी! तोपी, तोपी! और वाप कर दोपने या और यह सब सीफूड सब यह मिलता है सीफूड और आराम से बैठ कर खाईये यहाँ कोश्ट कुछ जादा है यह सब साबून से यह सब आइटम बन रहा है बहुत है बैदरिन है यह सारे अटम्स देख लिजिए टोटल फल अभी भी यहां मिल रहा है यह देखिया आम तब असली है कोई नकली ने यह दो यह से शबड़े आर्यल ने यह दो और बहुत है यह दो यह दो। वाथ थाइलेंड 140 वाथ यहाँ तो हो गिया यहां का घुमाई और ठीकी था मुझे खराब नहीं लेकिन लाष्ट में एक जगा देख रहे हैं कि उस्ते का मीट भी रहा है इस जगा बाकी सब ठीक है नजारा भी अच्छा है फोटो घीचाने के एक से एक पॉइंट है और कुछ हमारे गुरूब के लोग साथ फिट लंबी साथ फिट लंबी और के साथ फोटो घीचा रहे है और ये भी सुंदरी फोटो घीचाने के लिए और के अधर्य पारिश ब्लाइज ब्लाइज बालएज ब्लाइज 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 भी ब्लाइज का आगार साई तो भाई बहुत अच्छा रहा है तो अब पठाया फ्लोटी मार्केट को आप बीदा कर रहे हैं और बाहर निकल रहे हैं भाईया घूम लिये मार्केट अब चल रहे हैं अपने गाड़ी की ओर